Prabhu Deva एक प्रसिद्ध डांसर, कोरियोग्राफर और फिल्म डायरेक्टर हैं। इन्होंने तमिल, तेलुगु और हिंदी भाषा में कई फिल्में बनाई है। आज के वीडियो में हम इनकी हिंदी भाषा में बनाई गई सभी फिल्मों के बारे में बात करेंगे। साल 2009 में प्रभु देवा के डायरेक्शन में बनी पहली मूवी थी वांटेड। इस मूवी में सलमान खान और आयशा टाकिया मुख्य भूमिका में थे। इस मूवी का बजट 50 करोड़ था, जो भारत में कमाई करती है 60 करोड़ 65 लाख की। वर्ल्ड वाइड इसने कमाई की थी 87 करोड़ 44 लाख की और यह मूवी हिट रही थी। साल 2012 में प्रभु देवा के डायरेक्शन में बनने वाली दूसरी मूवी थी rowdy rathore. इस मूवी में अक्षय कुमार और सोनाक्षी सिन्हा मुख्य भूमिका में थे। इस मूवी का बजट 45 करोड़ था, जिसने भारत में कमाई की थी 133 करोड़ की, वर्ल्ड वाइड कमाई की थी 198 करोड़ की और यह मूवी ब्लॉकबस्टर रही थी। साल 2013 में प्रभु देवा की अगली मूवी थी आर राजकुमार। इस मूवी में शाहिद कपूर और सोनाक्षी सिन्हा मुख्य भूमिका में थे। इस मूवी को 56 करोड़ के बजट में बनाया गया था, जिसने भारत में कमाई की थी 66 करोड़ की, वर्ल्ड वाइड कमाई की थी 100 करोड़ की और यह मूवी बॉक्स ऑफिस पर एवरेज रही थी। साल 2014 में प्रभु देवा की मूवी आई थी एक्शन जैक्सन। इस मूवी में अजय देवगन, सोनाक्षी सिन्हा और यामी गौतम मुख्य भूमिका में थे। मूवी का बजट था 80 करोड़, भारत में कमाई की थी 57 करोड़ की, वर्ल्ड वाइड कमाई की थी 88 करोड़ की और यह मूवी फ्लॉप रही थी। साल 2015 में प्रभु देवा की मूवी आई थी सिंग is bling. इस मूवी में अक्षय कुमार, एमी जैक्सन, लारा दत्ता मुख्य भूमिका में थे। मूवी का बजट था 76 करोड़, भारत में कमाई की थी 90 करोड़ की, वर्ल्ड वाइड कमाई की थी 146 करोड़ की और यह मूवी एवरेज रही थी। तो दोस्तों ये थी प्रभु देवा की अब तक की सभी हिंदी फिल्में। आप कृपया कमेंट करके बताइए कि आपको कौन सी मूवी सबसे अच्छी लगी और वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।